Hello all, welcome to my channel PARA Info World. आज हम लोग डिस्कस करेंगे April 2020 के करंट अफेयर्स, और ये वीकली करंट अफेयर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं और उसके साथ हम स्टैटिक GK भी डिस्कस करेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है एग्ज़ाम के लिए। और इस सीरीज़ का ये Part 4 है। ये वीकली करंट अफेयर्स मैं अलग-अलग पार्ट्स में बनाता हूँ, तो आप कोई भी क्वेश्चन उसको मिस मत कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ज़्यादा से ज़्यादा अभी ये coronavirus भी क्वेश्चन है क्योंकि वही ज़्यादा अभी डेवलपमेंट्स होते रहते हैं करंट अफेयर्स, तो उसके बारे में ज़्यादा है, तो वो क्वेश्चन ज़्यादा है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, till what date UN suspended rotation and deployment of peace keepers to reduce the risk of transmission of the novel coronavirus. Novel coronavirus के संचरण के जोखिम को कम करने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने किस तारीख तक शांति रक्षकों की रोटेशन और तैनाती, तैनाती को स्थगित कर दिया है? तो मतलब क्या, पीस कीपर जो है, शांति दूत जो है, शांति रक्षक जो है, उनको उनका रोटेशन और तैनात को स्थगित कर दिया है फिलहाल यूएन ने। यूएन क्या है? यूनाइटेड नेशंस। तो कभी तक किया है, तो ऐसा क्वेश्चन है, थर्टी जून तक वो स्थगित कर दिया है। तो सी करेक्ट आंसर है थर्टी जून। तो ये किस लिए किया गया है? तो ये जो भी आ, कर्मी आने वाली जो वर्कर पर्सनल्स है उनको covid-19 मुक्त रहना चाहिए, इसलिए ये किया है एक्चुअली। और संयुक्त राष्ट्र के ये शांति सैनिक भी एक संक्रामक वेक्टर हो सकते हैं, इसलिए ये ऐसा स्टेप लिया गया है। और यूनाइटेड नेशंस की बात है तो उसके बारे में महत्वपूर्ण रहता है जो इन्फॉर्मेशन वो देखेंगे। यूनाइटेड नेशंस संयुक्त राष्ट्र जो है उसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क अमेरिका में। स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945। और महासचिव अभी कौन है यूनाइटेड नेशन के? तो एंटोनियो गुटेरेस है। और यूनाइटेड नेशंस के जो संयुक्त राष्ट्र के कितने सदस्य देश है? तो 193 सदस्य देश है। तो इस पर से हर एक इस पे एक एक क्वेश्चन हो सकता है जनरल नॉलेज का, तो आपको ख्याल में रखना है। नेक्स्ट है, which state has decided to provide financial assistance of rupees two thousand each to the states resident who are stranded in other parts of the country due to lockdown. किस राज्य ने लॉकडाउन के कारण देश के अन्य हिस्सों में फंसे राज्य के निवासियों को 2000 रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करने का निर्णय लिया है? तो ये 2000 रुपये उनको दिया जाएगा जो दूसरे राज्य में फंसे हुए हैं लॉकडाउन की वजह से। तो वो स्टेट का नाम है मणिपुर, ये करेक्ट आंसर है। मणिपुर स्टेट ने ये निर्णय लिया है कि 2000 रुपये दिया जाए जो भी लोग फंसे हुए हैं, जो भी उस, उस राज्य के लोग जो फंसे हुए हैं दूसरे जगह पे लॉकडाउन की वजह से। तो चलिए और देखते हैं।
ये राशि जो है मुख्यमंत्री के covid-19 राहत कोष से फंसे व्यक्ति के खाते में डायरेक्टली खाते में उनके डिपॉजिट की जाएगी। और कहाँ से की जाएगी? तो मुख्यमंत्री के covid-19 राहत कोष, chief ministers covid-19 relief fund. और अभी मणिपुर की बात कही तो उसके बारे में देखते हैं। राजधानी इम्फाल, ये कभी-कभी स्टूडेंट्स कंफ्यूज कर देते हैं तो ख्याल में रखो, मणिपुर की राजधानी इम्फाल। राज्यपाल है डॉक्टर नजमा हेपतुल्ला और मुख्यमंत्री है श्री बीरेन एन बीरेन सिंह। नेक्स्ट है, which company is developing diagnostic kits to facilitate faster screening for potential coronavirus. संभावित coronavirus के लिए तेजी से स्क्रीनिंग की सुविधा के लिए कौन सी कंपनी डायग्नोस्टिक किट विकसित कर रही है? तो एक इस कंपनी का नाम है fast sense diagnostics, B correct answer है। तो फास्ट सेंस डायग्नोस्टिक एक स्टार्टअप है, पुणे बेस्ड स्टार्टअप है। और ये इस किट का खासियत क्या है? तो यह प्रशिक्षित तकनीकों की अनुपस्थिति भी, मतलब टेक्नि ट्रेन टेक्नीशियन भी की भी ज़रूरत नहीं रहती ये इस किट को चलाने के लिए। और विद प्रशिक्षित टेक्नीशियन ना रहने के बावजूद coronavirus लक्षणों का तेज़ी से पता लगाने में मदद करेगी। तो ये इसकी एक किट की एक खासियत है जो कि काफ़ी अच्छी है, क्योंकि अभी प्रशिक्षित करना भी काफ़ी उसको भी टाइम लगता है, तो ये तुरंत हम इसको ये किट को यूज़ कर सकते हैं। तो डॉक्टर प्रीति निगम जोशी जो है ये संस्थापक निदेशक है फास्ट सेंस डायग्नोस्टिक्स कंपनी के, और कहाँ पे है ये? पुणे में है। Next question, which central government company has developed antibody rapid test kit called MakeSure? किस केंद्र सरकार की कंपनी ने मेक श्योर नामक एंटीबॉडी रैपिड टेस्ट किट विकसित की है? तो उस कंपनी का नाम है H L L life care, D correct answer है। और H L L life care ये, ये जो तेज़ी से परीक्षण किट बनाने के लिए आई सी आई सी एम आर अनुमोदन प्राप्त करने वाली H L L life care पहली पी एस यू है। ठीक है, पी, ये, ये ख्याल में रखना है, H L L life care is the first P S U to get I C M R approval to make rapid test kit. और एक किट काफ़ी सस्ती है, इसकी कॉस्ट चार सौ रुपये से भी कम है। और H L L life care limited जो कि एक मैंने बताया सेंट्रल गवर्नमेंट एंटरप्राइज है और under ministry of health and family welfare. तो ये भी क्वेश्चन आपको ख्याल में रखना है, ministry of health and family welfare के अंडर ये H L L life care limited company आती है, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अंदर। तो इसके बारे में और देखते हैं। इसके ये जो एच एल एल देखा उसके साथ भी एक, एक इंस्टीट्यूट है वो भी इसको डेवलप कर रही है, जिसका नाम है Rajiv Gandhi centre for biotechnology. Rajiv Gandhi centre for biotechnology Thiruvananthapuram में है और ये भी ऐसी किट को विकसित कर रही है। और ये Rajiv Gandhi centre for biotechnology विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय जो कि ministry of science and technology है, उसके अंडर ये आती है, काम करती है RGCB। नेक्स्ट है as per study of ICMR, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी का, आने वाले का, काफ़ी एग्जाम्स में covid-19 रिलेटेड ही क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसमें से ये क्वेश्चन तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। As per study of ICMR, one COVID-19 patient can infect how many people in 30 days if preventive measures are not implemented. ICMR के अध्ययन के अनुसार एक covid-19 रोगी 30 दिनों में कितने दिनों, कितने लोगों को संक्रमित कर सकता है यदि निवारक उपायों को लागू नहीं किया गया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण एक स्टडी है ICMR का, तो वो देखते हैं। तो एक आदमी जो है 406 लोगों को संक्रमित कर सकता है, ये एक वो स्टडी है। एक पेशेंट जो है को, coronavirus का 30 दिन में 406 लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है अगर कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स यूज़ नहीं किए तो। और प्रिवेंटिव मेजर्स कौन थे? तो अगर निवारक उपाय जैसे तालाबंदी, जैसे कि लॉकडाउन है, सोशल डिस्टेंसिंग है, को लागू नहीं किया तो ये, ये 406 लोगों को वो संक्रमित करेगा। और निवारक उपायों से अगर निवारक उपाय जो इम्प्लीमेंट किए अच्छी तरह से, तो एक महीने में प्रति मरीज औसतन 2.5 व्यक्ति तक संक्रमण की संभावना को कम किया जा सकता है। तो अगर प्रिवेंटिव मेजर यूज़ नहीं किए तो 406 लोगों को संक्रमित कर सकता है, और अगर प्रिवेंटिव मेजर्स यूज़ किए तो कितने लोगों को संक्रमित कर सकता है, तो वो सिर्फ 2.5 लोगों को संक्रमित कर सकता है। ये ऐसा स्टडी है। तो ICMR क्या है वो देखते हैं। ICMR Indian Council of Medical Research, और जो कि भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद है, जिसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। और स्थापना कहाँ हुई थी ICMR की, तो कभी हुई थी 1911 में। और अभी करंट डायरेक्टर जनरल कौन है, प्रोफेसर बलराम भार्गव है। महानिदेशक कौन है ICMR के, प्रो, प्रोफेसर बलराम भार्गव। तो चलिए थॉट्स ऑफ दिस video, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। People rarely succeed unless they have fun in what they are doing. मतलब क्या है, जो भी आप काम करते हैं उसको अच्छी तरह से एंजॉय करो और तो ही आपको सक्सेस मिलने के चांस रहते हैं। जैसे कि आपको स्टडी करना है तो स्टडी में आपको इंटरेस्ट आना बहुत ज़रूरी है। अगर, अगर आपको इंटरेस्ट नहीं आता है तो आपको सक्सेस मिलने के चांस बहुत कम रहते हैं। तो पहले तो स्टडी को बराबर समझ लो और उसको अच्छी तरह से पसंद करके स्टडी करो, तो आपको सक्सेस मिल सकता है।
नेक्स्ट है, how much amount is sanctioned by government of India for covid-19 emergency response and health system preparedness. COVID-19 आपातकालीन प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली तैयारी के लिए केंद्र सरकार द्वारा कितनी राशि मंजूर की गई है? तो 15,000 करोड़ राशि जो है वो मंजूर की गई है, ये करेक्ट आंसर है। और ये किस लिए? COVID-19 emergency response and health system preparedness के लिए, आपातकालीन प्रतिक्रिया और स्वास्थ्य प्रणाली की तैयारी के लिए। तो ये actually union health, health ministry के द्वारा ये डिसबर्स की जाएगी। तो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर कौन है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो डॉक्टर हर्षवर्धन जो है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है, ये आपको ख्याल में रखना है। तो सात हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़ seven thousand seven hundred four, seven thousand seven hundred seventy four crore का उपयोग तत्काल आपातकालीन प्रतिक्रिया के लिए किया जाएगा 15,000 करोड़ में से, और बाकी का जो है मध्यम अवधि के लिए राशि जो है यूज़ की जाएगी। बाकी जो बैलेंस राशि है 15,000 में से 7,774 जाएगा और बाकी की जो राशि है मध्यम अवधि के लिए यूज़ की जाएगी। और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 4,113 करोड़ का भुगतान ऑलरेडी कर दिया है। तो ये सब आपको ख्याल में रखना है। नेक्स्ट है, what is the name of online training platform launch by government of India for management of COVID nineteen. COVID nineteen के प्रबंधन के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए ऑनलाइन प्रशिक्षण मंच का नाम क्या है? तो ऑनलाइन प्रशिक्षण जो चालू किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उसका नाम है I G O T. B correct answer है आई जी ओ टी। तो इसका फुल फॉर्म भी हम देखते हैं। आई जी ओ टी क्या है? Integrated government online training portal. क्या है? Integrated government online training portal. और ये कहाँ पे है? दीक्षा प्लेटफॉर्म में है, जो कि एम एच आर डी का है। एम एच आर डी यानी ministry of human resource development. तो आई जी ओ टी का फुल फॉर्म ख्याल में रखना है, integrated government online training portal, एकीकृत सरकारी ऑनलाइन प्रशिक्षण पोर्टल। और ये कौन से डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया? तो कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग जो डी ओ पी टी है, department of personnel and training, उसने ये लॉन्च किया है। इस पोर्टल का उद्देश्य महामारी से निपटने के लिए फ्रंटलाइन वर्कर्स की क्षमता को बढ़ाना है, उनको ट्रेन करना है। फ्रंटलाइन वर्कर्स यानी जैसे कि डॉक्टर है, नर्स है, तकनीशियन है, पुलिस फोर्स है या फिर गवर्नमेंट ऑफिसर्स है, जो भी इसके लिए काम कर रही है covid-19 के लिए, उनकी क्षमता को बढ़ाने के लिए ये पोर्टल का उद्देश्य है।
नेक्स्ट है, which state और union territory government launch operation shield in containment zones in the states और that union territory. किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने कंटेनमेंट जोन में ऑपरेशन शील्ड शुरू किया है? ऑपरेशन शील्ड ये इस मिशन का नाम है। तो ये दिल्ली सरकार ने ये लॉन्च किया है, डी करेक्ट आंसर है। तो ये इसकी इस ऑपरेशन शील्ड की घोषणा मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री ने की है, जो कि अरविंद केजरीवाल, केजरीवाल है। और ऑपरेशन शील्ड का उद्देश्य क्या है? तो covid-19 महामारी के प्रसार को रोकना ये उसका उद्देश्य है। तो अभी शील्ड का फुल फॉर्म, शील्ड कर से नाम आ गया वो देखते हैं। शील्ड मतलब क्या है? S for sealing the infected area, sealing संक्रमित इलाके को सील करना। एच क्या है? तो होम क्वारंटाइन। आई क्या है? तो आइसोलेशन ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट, यानी संक्रमित रोगियों का अलगाव। ई क्या है? तो इसेंशियल सर्विसेज इंश्योर्ड, मतलब जो भी ज़रूरी चीज़ें है, जीवनावश्यक वस्तु है उसको मिलना, ये essential services ensured. Then L क्या है? तो लोकल सैनिटाइजेशन। डी क्या है? तो door to door checkup for people. ये, ये शील्ड का फुल फॉर्म है। तो ये क-, शायद इस पर से भी एक आधा क्वेश्चन बन सकता है कि शील्ड में ई का मतलब क्या है। तो ई क्या है? तो एसेंशियल सर्विसेज इंश्योर्ड। नेक्स्ट है, what is the score of India in Oxford covid-19 government response tracker. एक ट्रैकर है जो इंडेक्स बोल सकते हैं हम, जिसमें इंडिया का स्कोर कितना है। ऑक्सफोर्ड covid-19 सरकार रिस्पॉन्स ट्रैकर में भारत का स्कोर क्या है? तो भारत का स्कोर है सौ, हंड्रेड, डी करेक्ट आंसर है, क्योंकि काफ़ी अच्छे अच्छे steps well in advance Bharat सरकार ने लिए, इसलिए सौ, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स मिले हैं, अ, भारत सरकार को इस ट्रैकर में। और ट्रैकर ने क्या-क्या पैरामीटर्स देखे, तो जैसे कि स्कूल ब-, बंद करने का, तो जैसे कि भारत ने बहुत जल्दी स्कूल बंद कर दिए, फिर ट्रैवल, लोगों को ट्रैवल बैन करने का, यात्रा जो है ट्रैवल बंद करने का, उसके साथ-साथ इमरजेंसी इन्वेस्टमेंट जो भी है, आपातकालीन निवेश है हेल्थ केयर में, या फिर राजकोई उप-, राजकोषीय उपाय, या फिर सरकारों द्वारा टीकों में निवेश, जैसे कि इन्वेस्टमेंट इन वैक्सीन, ऐसे उपायों को उन्होंने आधारित, उस पर आधारित ये ट्रैकर निकाला गया है, जिसमें भारत को, अ, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मिला है। तो ट्रैकर से-, 73 देशों को डेटा पर आधारित है। ठीक है, और देखते हैं इसके बारे में। ट्रैकर में 100 स्कोर करने वाले कुछ अन्य देश में, जैसे कि इजराइल है, मॉरिशस है, न्यूजीलैंड है और दक्षिण अफ्रीका है। भारत के साथ साथ ये भी देश है, इजराइल, मॉरिशस, न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका। और ये किसने दिया है ट्रैकर? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने दिया है, जिसका मुख्यालय है ऑक्सफोर्ड यूनाइटेड किंगडम में। और जैसे कि आपको पता ही रहेगा, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी जो कि काफ़ी पॉपुलर है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा।
अभी next question, Rifat Chadirji died due to coronavirus, he was popular person of which field? Rifat Chadirji की मृत्यु coronavirus के कारण हुई, वह किस क्षेत्र के लोकप्रिय व्यक्ति थे? तो वो थे आर्किटेक्ट, वास्तुकार थे। डी करेक्ट आंसर है। तो उनके बारे में और देखते हैं। उन्हें आधुनिक ईरानी वास्तुकला के पिता के रूप में जाना जाता है। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, who is the father of modern Iraqi architecture? तो रिफत चादिरजी फादर, उनको father of modern Iraqi architecture माना जाता है, आधुनिक ईरानी वास्तुकला के पिता। और वो यूके में उनकी मृत्यु हुई एट द एज ऑफ 93, तिरानवे वर्ष के थे वो। और चदिरजी को इराक की लगभग 100 प्रसिद्ध संरचनाओं को डिज़ाइन करने का श्रेय जाता है, जिसमें प्रतिष्ठित स्वतंत्रता स्मारक भी शामिल है। Chadirji is credited with designing nearly hundreds of Iraq's most well known structure including the iconic freedom monuments. तो ये काफ़ी वेल नोन आर्किटेक्ट थे जिनकी मृत्यु हुई अभी हाल ही में यूके में। तो आज के लिए इतना ही। सो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया रहेगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिए और आपको फ्रेंड सर्कल में शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, तो आपको नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। So thank you very much.